नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे इस चैनल report Panda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे bank of India RD plan 2019 के बारे में, जिसमें दोस्तों सिर्फ 10,000 जमा करने पर आपको मिलेंगे 17 लाख रुपए। और दोस्तों इसके साथ हम जानेंगे इस वीडियो में bank of India recurring deposit plan criteria, terms and condition, और हम जानेंगे bank of India RD interest rate 2019 latest, और हम जानेंगे अगर आप 1000, 2000, 5000 और 10,000 की RD लेते हैं bank of india में तो आपको कितना रिटर्न मिलेगा, उसका टेन्योर क्या होगा, कौन सा मतलब कैलकुलेशन क्या होगा उसका। और हम जानेंगे tax benefit and TDS on bank of India RD account, और हम जानेंगे how to open RD account in bank of India, और लास्ट में जानेंगे documents required to open bank of India RD account. जी हाँ दोस्तों, इस सारे सवालों का जवाब आज मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। तो दोस्तों आप मेरा ये पूरा वीडियो शुरू से अंत तक देखें। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, ताकि आपके लिए हम इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आता रहूँ, और अपने दोस्तों के बीच जरूर शेयर करें ताकि इसका लाभ सबको मिल सके। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। पहले हम जानेंगे RD करते क्यों हैं। तो दोस्तों RD मतलब recurring deposit, और यह एक ऐसा तरीका है जिसका प्रयोग करके आप अपने भविष्य के किसी बड़े फाइनेंशियल गोल को अचीव करने के लिए छोटी-छोटी बचत कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि आप स्टॉक मार्केट, शेयर बाजार में कुछ पैसा लगाना चाहते हैं, लेकिन आप इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि जब मार्केट कुछ नीचे आएगा तब आप उसमें इन्वेस्ट करेंगे, तो उस स्थिति में तब तक के लिए अपनी बचत को सेविंग बैंक अकाउंट में रखने के बजाय RD में रख लें, मतलब RD ओपन कर लें। उससे क्या होगा कि न केवल ज़्यादा आपको इंटरेस्ट मिलेगा, बल्कि RD के माध्यम से फोर्स सेविंग के कारण आपके पास एक, एक अच्छा रकम, एक ज़्यादा बड़ा कैपिटल बन जाएगा। इसलिए हम लोग RD ओपन करते हैं। अब हम जानेंगे bank of India recurring deposit plan eligibility criteria, who can open RD account in bank of India. Age limit, दोस्तों RD ओपन करने के लिए कोई एज लिमिट नहीं है। इवन आप अपने बच्चे के नाम से भी RD ले सकते हैं bank of india में। मिनिमम अमाउंट, दोस्तों आप 500 रुपया से RD ओपन कर सकते हैं bank of india में। वहीं मैक्सिमम अमाउंट की कोई लिमिट नहीं है, आप चाहे जितना का RD ले सकते हैं। RD की टेन्योर कितना होगा? दोस्तों RD अकाउंट को आप कम से कम 6 महीने और ज़्यादा से ज़्यादा 10 साल के लिए करा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि RD अकाउंट 3 महीने के गुना में ओपन होता है, मतलब 3 मल्टीपल के में ओपन होता है, जैसे 6 महीने, 9 महीने या 12 महीने। इस तरह इसकी कम से कम की अवधि 6 महीने और ज़्यादा से ज़्यादा 10 साल की होती है। नॉमिनेशन फैसिलिटी अवेलेबल है, आप RD लेते समय किसी को भी ऐड कर सकते हैं एज ए नॉमिनी।
Penalty on non payment periodic deposit. दोस्तों, अगर आपने RD ले रखा है bank of india में और किसी कारणवश आपने डिपॉजिट करना भूल गया तो उस केस में आपको पेनाल्टी भरनी पड़ेगी। केस नंबर वन, अगर आपने पाँच साल या उससे कम का RD ले रखा है तो प्रति सौ रुपया वन पॉइंट फाइव जीरो आपको पेनाल्टी देना होगा। केस नंबर टू है, क्या है, अगर आपने पाँच साल से ज़्यादा का RD ले रखा है तो प्रति सौ रुपया दो रुपया आपको पेनाल्टी देना पड़ेगा। दोस्तों, अब हम जानेंगे bank of India RD interest rate 2019 latest. तो अभी लेटेस्ट का जो इंटरेस्ट रेट है वो सिक्स पॉइंट फाइव जीरो, मतलब इसमें मतलब है कि ये डिपेंड करता है कि आप देखिए one year and above but less than two year six point seven है, two years to less than three years six point six five, three years to less than five years six point six, five years to less than eight years six point five and eight years and above to ten years six point five. दोस्तों, अब हम जानेंगे return on bank of India RD investment. दोस्तों, अगर आप एक हज़ार की RD लेते हैं एक साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.7% के हिसाब से आपको मिलेगा बारह हज़ार चार सौ तैंतालीस रुपया। इसी प्रकार अगर आप दो हज़ार की RD लेते हैं दो साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.65 के हिसाब से आपको मैच्योरिटी अमाउंट बनता है इक्यावन हज़ार चार सौ उनचास रुपया। इसी प्रकार दोस्तों, अगर आप तीन हज़ार की RD लेते हैं तीन साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.6 के हिसाब से आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनता है एक लाख उन्नीस हज़ार छः सौ इकसठ रुपया। इसी प्रकार दोस्तों, अगर आप पाँच हज़ार की RD लेते हैं पाँच साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.5 के हिसाब से आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनता है तीन लाख चौवन हज़ार नौ सौ संतावन रुपया। इसी प्रकार दोस्तों, अगर आप दस हज़ार की RD लेते हैं दस साल के लिए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.5 के हिसाब से आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनता है सोलह लाख नवासी हज़ार आठ सौ उनहत्तर रुपया, मतलब लगभग सत्रह लाख रुपया आपको मिलेगा। दोस्तों, अब हम जानेंगे TDS and tax saving. दोस्तों, पहले मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अगर आपको दस हज़ार से ज़्यादा का इंटरेस्ट बनता है इन सिंगल फाइनेंशियल ईयर तो आपको टीडीएस कटेगा, लेकिन अब यह अमाउंट बढ़कर चालीस हज़ार कर दिया गया है। मतलब कि अगर कोई भी व्यक्ति नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में RD लेता है तो उसका चालीस हज़ार के ऊपर इंटरेस्ट बनता है तो एक साल में तभी उसका टीडीएस कटेगा। मतलब अब आप ओपन करेंगे तो आपका चालीस हज़ार से ऊपर का इंटरेस्ट बनेगा तो आप टीडीएस कटेगा। इवन आप टीडीएस को क्लेम भी कर सकते हैं अगर आप टैक्स के दायरे में नहीं आते हैं तो। लेकिन अगर आपने RD लेने के बाद फिफ्टीन जी या फिफ्टीन एच फॉर्म सबमिट कर दिया है तो आपको टीडीएस नहीं कटेगा। और दोस्तों, इसमें किसी भी प्रकार का कोई टैक्स बेनिफिट नहीं है, no tax benefit under eighty C. दोस्तों, अब हम जानेंगे how to open RD account in bank of India. दोस्तों, अगर आप bank of india का नेट बैंकिंग अकाउंट है तो इजीली ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं, या अगर नहीं है तो आप किसी भी नियरेस्ट bank of india के ब्रांच में विजिट कर जाकर वहाँ पे RD खुलवा सकते हैं। दोस्तों, अब हम जानेंगे RD ओपन करते समय कौन सा डॉक्यूमेंट्स चाहिए। Documents required to open RD account.
अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं bank of india का तो कोई किसी प्रकार कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए। अगर आप न्यू कस्टमर हैं तो नॉर्मल केवाईसी आपको देना होगा, ID and address proof, one one photo ID, bank account detail भी देना होगा फॉर न्यू कस्टमर के लिए, और पैन कार्ड तो ज़रूरी है क्योंकि अगर पचास हज़ार से ऊपर का आपको पैन कार्ड रिक्वायर्ड है। तो दोस्तों अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, और कुछ डाउट है bank of India RD plan से रिलेटेड तो आप कमेंट कर पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरे इस चैनल report Panda को सब्सक्राइब करें। Thank you.